ये लीजिए फ्रेंड्स, आज मैंने फाइनली standing cake बना दिया है। काफ़ी ट्रेंड में है तो मैंने सोचा मैं क्यों पीछे रहूं, मैं भी आज standing cake बनाती हूँ। तो जिनके लिए standing cake बनाया है वो मेरे कौन लगते हैं, आप ज़रूर कमेंट करके बताना। लास्ट में मैंने उनकी फ़ोटोग्राफ्स आपके साथ शेयर की है। चलिए देखते हैं कि कौन कौन है पहचान सकते हैं, जो मुझे जानते होंगे उन्हें पता होगा। तो आज के कपल्स का नाम है आशीष और किरण। तो चलिए तो फ्रेंड्स, इस बहुत ही प्यारी सी cake का वीडियो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे cake है चॉकलेट फ्लेवर का, तो अच्छे से स्पॉन्ज को तैयार कर लिया है। ये देखिए स्पॉन्ज बहुत ही अच्छे से निकल चुका है, डिमोल्ट हो चुका है। मैंने यहाँ पे बटर पेपर को हटा के इसे थ्री पार्ट्स में हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए आपको मैं दिखाती हूँ कितने अच्छे से स्पॉन्ज हमारा तैयार हुआ है। तो यहाँ पे एक पार्ट काटने के बाद अब मैं यहाँ पे तीनों लेयर को देखिए कट कर चुकी हूँ। अब हम लेंगे यहाँ पे आ, cake बेस और इस पे लगाएंगे थोड़ी सी क्रीम और बीच वाले लेयर को हम सबसे पहले रखेंगे। उसे अच्छे से शुगर सिरप से एब्जॉर्ब करा के मॉइस्ट करा के यहाँ पे रखेंगे क्रीम और क्रीम को चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा क्रीम को देखिए चारों तरफ से मैंने अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। तो ये हम चॉकलेट cake बना रहे हैं, तो इसमें ढेर सारा अब हम डालेंगे चॉकलेट। ये है डार्क कंपाउंड। तो यहाँ पे अच्छे से मैंने चॉप कर लिया है और सभी चॉकलेट को अच्छे से स्प्रेड करेंगे पूरे cake बेस पे, ताकि खाने में जो है फ्लेवर बहुत ही अच्छा है। साथ में थोड़े से मैंने चोको चिप भी डाल दिए हैं, जिसका क्रंच जब खाओ cake तो बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम रखेंगे सेकेंड लेयर, उसे भी शुगर सिरप से अच्छे से मॉइस्ट कराने के बाद हमने उसमें भी अच्छे से चॉकलेट डाल के तीसरी लेयर को रख के उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से क्रम कोट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे क्रम कोट हो चुका है cake. अब हम इसे रख देंगे फ्रिज में थोड़ी देर के लिए, दस से पंद्रह मिनट, ताकि क्रम्स जो है अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, अभी जो हमारा cake है काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है और इसका वेट देखिए हाफ के जी से अभी से ऊपर हो चुका है। अभी इसमें डेकोरेशन बाकी है। तो यहाँ पे डेकोरेशन के लिए मैं आज आर्टिफिशियल फ्लावर्स और कुछ फॉक्स बॉल का यूज़ करूँगी, जो कि काफ़ी लुक को इन्हेंस करता है और काफ़ी ट्रेंड में भी चला हुआ है। तो यहाँ पे ये देखिए क्रम कोट्स अच्छे से सेट होने के बाद अब हम इसकी फाइनल आइसिंग करेंगे। फाइनली थोड़ा सा क्रीम का कोट लगा के इसे मैंने अच्छे से आइसिंग कर दिया है। और अब हम इसे थोड़ा सा स्काई लुक देने के लिए स्काई कलर के क्रीम को क्रीम को इस तरह से थोड़े थोड़े प्लेस पे स्प्रेड कर देंगे। और इसे हम एक कोई भी स्क्रैपर, अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ए टी एम कार्ड को अच्छे से यहाँ पे सैनिटाइज़ करके इसे बहुत ही अच्छे से स्मूथिंग होती है cake की। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से यूज़ करने के बाद मैंने टॉप पार्ट और साइड के पार्ट्स को मैंने यहाँ पे कर लिया है अच्छे से आइसिंग, जो कि काफ़ी नीट एंड क्लीन हुआ है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना ही अच्छा लग रहा है। और अब हम टॉप पार्ट पे इस तरह से रेड फूड कलर का यूज़ करके यहाँ पे थोड़ा सा रेड का सॉइल बनाएंगे, जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है ये सॉइल वाला पैटर्न। तो यहाँ पे सॉइल मैंने पूरे cake के टॉप पार्ट में बना दिया है। अब जो साइड में हमारा क्रीम बाहर निकल गया है सॉइल बनाने से, उसे हम इस तरह से निकाल लेते हैं। और अब हम इसके जो है पार्ट्स को यहाँ पे कट करेंगे ताकि हमारा standing cake अच्छे से स्टैंड कर सके। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने कट करके निकाल दिया है इस पार्ट को। तो ज़्यादा हमें बीच से नहीं कट करना है, बस नीचे से थोड़ा सा ही लेयर को कट करेंगे। और इस लेयर को मैं यूज़ करने वाली हूँ इसी cake पे। तो अब हम केक पैलेट से इसे अच्छे से पहले निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमने छुड़ा लिया है cake बेस से और इस तरह से हम अपने cake को स्टैंड कर देंगे। तो ये देखिए काफ़ी ईजिली, काफ़ी अच्छे तरीके से स्टैंड हो चुका है। और आगे का डिज़ाइन जो रेड कलर से सॉइल बनाया था वो ज़रा भी ख़राब नहीं हुआ, इसके लिए मुझे बहुत ही खुशी हो रही थी। और अब साइड के पार्ट्स में थोड़े से स्काई कलर के क्रीम को लगा के यहाँ पे हम कर देंगे आइसिंग। तो ये देखिए लुक भी अच्छा लग रहा है। अब हमने जो पार्ट्स को कट कर दिया था उसे हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे ताकि लुक भी अच्छा लगे और हमारे cake को कुछ हो भी ना। तो यहाँ पे इस तरह से इसे भी हमने स्क्रैपर से इसे स्मूथ कर दिया है। और अब हम इस पे यूज़ करेंगे रेड रोज़, जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है इस पर। और थोड़े से लगाएंगे फॉक्स बॉल। तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा फॉक्स बॉल नहीं यूज़ किया है, बस दो या तीन यहाँ पे लगाऊंगी। ये देखिए लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है। अब मैं यहाँ पे देखिए साइड में इस तरह से जो वाइट मोती होते हैं, एडिबल है, ये खाने के लिए होते हैं, ये शुगर के बने होते हैं, तो उन्हें मैं इस तरह से लगा दे रही हूँ। सामने के भी पार्ट्स में मैंने डाला है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब हम गोल्डन डस्ट का यूज़ करके यहाँ पे जो लाइनिंग है हमारा standing cake का, उससे मैं देखिए यहाँ पे डिफाइन कर दे रही हूँ, जिससे बहुत ही अच्छा लुक आ रहा था, बहुत ही लुक इन्हेंस हो जाता है इससे जो है cake का क्वालिटी और क्या बोलते हैं इसका फ़ोटोग्राफ्स बहुत ही अच्छा आता है, क्वालिटी अच्छा लगता है देखने में, प्लस बहुत ही मज़ा आ जाता है cake का डेकोरेशन करने में। और यहाँ पे ये देखिए मैंने फॉन्डेंट पे नाम लिख दिया है कपल्स का, जिनका एनिवर्सरी है, एनिवर्सरी cake है ये, बहुत ही प्यारा यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है। तो ये देखिए साइड में थोड़ा सा बढ़ रहा था फॉन्डेंट, तो मैंने उसे कट करके निकाल दिया है। तो ये देखिए हमारा फाइनली cake कितना ही खूबसूरत बन के रेडी हुआ है। ये cake आपको अच्छा लग ही रहा होगा, अगर लग रहा है तो प्लीज़ जल्दी से लाइक करिए और पास में रहते हैं तो ऑर्डर करिए। और यहाँ के पीछे का पार्ट्स में मैंने यहाँ पे थोड़े से स्टार नोज़ल से यहाँ पे डिज़ाइन बना दिए हैं, जिससे पीछे के पार्ट्स भी देखने में अच्छा लगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने स्टार नोज़ल से डिज़ाइन कर दिया है।
तो ये हमारा cake का फाइनल लुक है। और इनके साथ साथ cake के वीडियो के साथ मैंने आपके साथ फ़ोटोज़ भी शेयर किए हैं जिनकी एनिवर्सरी है। तो ये मेरे कौन लगते हैं आप ज़रूर कमेंट करके बताना अगर जानते हो तो। तो आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगी, बाय बाय।